लामो इतिहास होईना आधा दसक अगी सम्मा पनी विकास को आधार भूत आधार विद्धूत को अभाव मा देश लोडशेडिंग को अंधकार ले निशास्ची दो थियो बर्शात को समय मा समेद दैनिक 6-8 घंटा लोडशेडिंग बिहोर नुपर ने अवस्था थियो बने यूद मात दैनिक 14 घंटा सम्मा तरह हामी गर्वका साथ भनना सक्षों लोडशेडिंग इतिहास बने कोशा तिति मात्र होईन भर्शा याम का करीब 6 महीना भारत तर्फा विद्धूत निर्यात गरी उल्लेख्य विदेशी मुद्रा कमाउने र भारत संग को ब्यापार घाटा कम गरने अवस्था मा पुगे का साउं हू, कुनेब्यला लोडशेडिंगो तालीका सार्वजनि घर्न दिमाग खियाउने प्राधिकरण का कर्मचारी अव विद्धूत निर्यात को तालीका बनाउने गउरब मये छण मा प्रवेश गरेगा सन लोडशेडिंगो त्यो अध्यारो यूगमा नेपाल को विद्धूत प्रनालिमा भारत बाठा आयातित विद्धूत को हिष्चा 43% भंदा नागे को थियो तर्त्यो निर्भर्ता निरंतर घाटेरा खुद आयात 9% मा जरेको चा अब विद्धूत आयात घटाउने मात्र होईना निर्यात बढ़ाउने चरण मा प्रवेश्ट गरी सके का साँ। अब विद्धूत आयात बढ़ाउने चरण मा प्रवेश्ट गरी सके का साँ। मुलुक को आर्थिक विकास को योटा अइतिहासिक कोसे ढूंगा हो जस्मा टेकेर आंतरिक उत्पादन र खपत बढ़ाउने तथा अतिरिक्त विद्धूत निर्यात गरी विद्धेशी मुद्रा आर्जन गरने यात्रामा नेपाल विद्धूत प्राधिकरन अगाडी पुगे पसे उद्धार का लागी सरकार ले अपलेखन गरी दिये गोथियो। आर्थिक वर्ष दुहेजार त्रिहहत्तर चौरहत्तर मा एक अर्भ पचास करोर रुपईया नाफा कमाउदई प्राधिकरन ले धनात्मक अध्याय सुरुवात गरेगो हो। आर्थिक वर्ष दुहेजार चौरहत्तर चौरहत्तर मा भने घटेर 6 अर्भ 10 करोर रुपईया मा जहरेको थियो। तरह प्राधिकरन ले आपुलाई फेरी शुधार गर्न शफल भायकोचा। जसको कारण आर्थिक वर्ष दुहेजार अठतर उनान असी मा नाफा अगिल्लो वर्ष को तुलनामा एक से चौंशठी प्रतिशतले वढेर सोर अर्भ सोर करोर रुपईया पुर्यायर प्राधिकरन को 37 वर्ष यात्रामा नया इतिहास रच्न शफल भायकोचा। अब हामी योपनी भन्न सक्षों सार्वजन इक सस्थान राज्य का बोज होईनन सम्रिद्धिका सारती हुन। प्राधिकरन को इतिहास संगर्च पूर्ण रहेको प्रिस्ट भुमी बाट हामीले पाठ शिके का साँ। कर्मचारीलाई तलप खुआउन पनी रिड लिनुपर्ने अवस्थामा पुगेको प्राधिकरन अहिले आफुलाई सार्वजन इक सस्थान हरु मद्धे सर्वाधिक आमदानी भायको र सर्वाधिक नाफा कमाउने सस्थाको रुपमा उभ्याउन शफल भायकोचा। प्राधिकरन को वार्षिक आमदानी एक खर्वर उपया बाट उकालो लागे गोशा। आफने संस्थागत जमानी मा सिधाई रिण खोजन र लीन सकने अवस्था बने कोशा। विध्धूत उत्पादन प्रशारं र वितरन तरपका आयुजनामा जोकिम पूर्ण रूपमा जमानी बसी दिनू परने जमेला बाट मुक्त हुदई गयपसी सरकारले अन्य संस्थाँ तथा पुर्वाधार मा ध्यान दिन सकने अवस्था पनी सुर्जना हुने छा। बहुपक्षिया र दुईपक्षिया विकास साजेदार निकायकू करीब दुई खर्व रुपईया भंदा बड़ीको लगानी मा काम भई रहेको मा प्राधिकरन आंतरिक श्रोदबाठ मात्रई प्रतेक बर्श करीब 12 अर्व रुपईया पुजीगत खर्च गर्णे र आर प्राफ मा देखीने कोरा अंका मात्र होई न योता विद्धूत विकास का पुर्वाधार निर्माड र सेवा विस्तार मा लगानी हुने भर पर्दो श्रोदपनी हो जसले अज़व बढ़ी नाफालाई सुनिस्चुईत गर्ने सा लोडशेडिंग अंत्यगर्ना र आमधानी बढ़ावन विद्धूत उत्पादन बढ़ावने मात्र होई न चुहावट नियंत्रण गर्नुपर्णे दाइत्व पनी उत्तिकै चुनवति पूर्ण थियो प्राविधिक तथा गईर प्राविधिक चुहावट नियंत्रण गर्न संचालन गरियेका अभियान बाट वितरन तर्फाको विद्धुत चुहावट उल्लेख्य रूप मा घटे को सा छब बर्ष अगिसम्म प्रणाली भाट 25 दस्मलब 7-8 प्रतिशत विधुत चुहावट भईरोहयको थियो निरन्तर को प्रयास्पची आर्थिक बर्ष दुहेजार 27-7 मा चुहावट 15-25 प्रतिशत मा जारियेको मा आर्थिक बर्ष दुहेजार 27-8 प्रतिशत विधुत चुहावट निरन्तर का लागी चालियेका कदमलाई थप बेवस्थित्र प्रभावकारी बनाई चुहावट अगिलो वर्ष को तुलनामा 1.8 प्रतिशत विधुले घटाएर आर्थिक बर्ष दुहेजार 28-9 अशिमा फ्यरी 15-38 प्रतिशत मा जारियेको चुहावट निरन्तर वाट मात्र प्राधिकरनले गता वर्ष को तुलनामा येस बर्ष करीब दुई अर्वर उपईया थप आमदानी गरेको चुहावट नि उपईयोग बढ़ाउने मात्र होई न विध्धूत को पहुंस बढ़ाउने जिम्मेवारी लाई प्राधिकरनले संबेदन सील मानेकोचा 6 बर्ष पहिले करीब 62 प्रतिशत घर्धोरी मां मात्र ग्रीड को विद्धूत पुगेको मां अहिले करीब 93 प्रतिशत घर्धोरी मां यो सेवा पुगेको सा यस बर्ष 10 जिला सहित 42 जिला मां पूर्ण विद्धूती करण गरियेको सा प्राधिकरन र सामुदाई घरे र विद्धूत उपभो घरने ग्रहाक को संख्या करीब त्रिपन्न लाग पुगे कोशा तेस्ते ही प्रतिविक्ति विद्धूत खपत पनी 330 यूनिट पुगे कोशा आगामी दुई बर्षा भित्र सबई नेपाली जनतामा भर पर्दो र गुणस्तरिय विद्धूत सेवा पुर्याउने नेपाल सरकार को गोशना लाई पूरा गर्न योजना बद्ध रूपमा काम भई रहे कोशा तेस्तई आंतरिक रूपमा विद्धूत खपत बढ़ाउन र स्वोदेशी उत्पादनलाई प्रोच्वाहित गर्न येस बर्षा मात्र उद्धो घरुखा लागी 500 MBA लोड सुईक्रित गरिये कोशा प्राधिकरणले विद्धूत महशूल बढ़ाउने होईना गुणस्तरिये विद्धूत सहुलियत मा उपलब्ध गराउने योजनालाई पनी उत्तिकै प्राथमिक्ता का साथ कार्या नोइन मा लगेगोशा विपन्न नागरिक का लागी निशूलक मिचर जडान गरने मात्र होईना मासिक 20 यूनिट सम्मा विद्धूत खपत गरने गराहकले इनर्जी सूलका तिरनु नपरने वेवस्था गरिये कोशा एसरी ग्राहस्त तरफ का आधा ग्राहकले निशूलक विद्धूत को सुविधा उपभोग गरी रहेकासन सिचाई मा प्रयोग हुने विद्धूत मा 75 प्रतिशत सम्मा शहुलियत दिने गरी प्रति यूनिट दुई रुपईया सम्मा महसूल कायम गरिये कोशा भने अन्य समुह को समेत महसूल कम गरिये कोशा खाने पानी रस्चाई मा डिमांड सूलका हटाऊ दे खाने पानी को इनर्जी सूलका करीब 50 प्रतिशत ले घटाईये कोशा विध्धूत खपत बढ़ाऊन ग्रहकले छेमता व्रिद्धिको माग गरे मा ततकाल निशुलका व्रिद्धि गरने वेवस्था गरिये कोशा विध्धूत खपत बढ़ाऊने विध्धूतिय सवारी शाधन को उपयोग प्रत्चाहान गरना चार्जिंग स्ट्रेशन को महसूल मा विशेश सहुलियत प्रदान गरिये कोशा प्राधिकरन आफईले पनी मुलुक भर एकाउनन स्थान मा अत्याधनिक चार्जिंग स्ट्रेशन समेत निर्माण गरी रहे कोशा ये सरी नाफा कमावने मात्र होईना घर घर जन जन रा मन मनलाई उज्यालो बनावने सत कर्मा मा पनी विध्धूत प्राधिकरन प्रति बद्ध बने कोशा पचिलो बर्षम माधिलो तामाकोशी प्राधिकरन तथा नीजी छेत्रको सौर्य एवं जल विध्धूत आयोजनाहरको निर्माण सम्पन भई राष्ट्रिय प्रणाली माँ 735 मेगावार विध्धूत थपिये कोशा एकेई बर्षमा एती ठूलो परिमाड विध्धूत थप्भई नया रेकर्ड कायम भई कोशा राष्ट्रिय प्रणाली को जडित विध्धूत शमता 2190 मेगावार विध्धूत पुगे कोशा नेपाल को हाल सम्मकै सविभन्दा ठूलो 466 मेगावार जडित चेमताकू माथिलो तामाकोसी जलविध्धूत आयोजना सोदेशी लगानी मार प्राधिकरण को अगुआई मा शम्पन भायकोशा अनगिन्ती चुनवती जोखीम र निरासा पाखा लगाए र अहीले देश मा विश्वास को उज्यालो प्रशार गर्न सफल यो आयोजनाले सोदेशी लगानी र बेवस्थापन में ठूला पुर्वाधार निर्माण गर्न सकिन्छा भन्ने आत्मा बल पनी बढ़ायकोशा प्राधिकरण का आफना विद्धूत ग्रिहहर को विद्धूत उत्पादन गता आर्थिक वर्ष मा भन्दा यस वर्ष करीब सोर प्रतिशतले बढ़ेगोशा यो बर्षा प्राधिकरण ले फड़को मारेको औरको छेत्र हो प्रशारन लाइन हो यो बर्षा मात्रई 66 केवीर तेस्पंदा ठूला छेमता का 455 सरकीट किलोमीटर प्रशारन लाइन को निर्माड संपन्न भायकोशा भने ग्रीड सब स्ट्रेशन हरको छेमता 715 MBA थपिये कोशा सोलू करीडोर मोतिपूर संदिखरक बर्दघाट सर्दी बुठुवल मैनहिया सिंगटी लामोसागु नया मोदी लाहाचोक 132 केवी प्रशारन लाइन निर्मार संपन्न भाय संचालन मायकासन 122 केवी का कोशी करीडोर प्रशारन लाइन अंतरगत इनरुआ तुमलिंग्टार खंड मर्शयांगदी काठमांडव भरतपूर बर्दघाट प्रशारन लाइन अधिकामस भाग निर्मार संपन्न भाय संचालन भायकासन येस बर्स सोरवटा ग्रीड साबस्ट्टेशन हरकु निर्मार संपन्न भायकोशा 3114 सरकीट किलोमीटर का प्रशारन लाइन हरु निर्मारा धीन चन साथवी 7879 एमभीय चमता का साबस्ट्टेशन हरु निर्मारा धीन चन विद्धुत प्रशारन लाई अजब विस्तारित्र भरपर्दो बनाऊन थप आयोजना को अधियन पनी भईर है कोछा 226 मता का साड़े 6000 सरकीट किलोमीटर प्रशारन लाइन रो 10,000 MVA छेमता का सब स्ट्रेशन हरु निर्मार का लागी अधियन को 244 माँचन छिमेकी मुलुत भारत संग को विद्धुत ब्यापार का लागी बुठवल गोरपूर 400 केवी दोस्रो अंतरदेशिय प्रशारन लाइन कार्यानोयन को चरण मा पुगे कोछा इनरुआ पूर्णियार लमकी बरेली 400 केवी प्रशारन लाइन तता कुहल पूर देखी उत्तरदेश को नानपारा जोडने 132 केवी प्रशारन लाइन को सम्भाव्यत अधियन पूरा भॉयको सा मैनहिया संपत्तिया नियू 999-132 के भी प्रशारन लाइन को निर्माण अंतीम चरण माँशा इपुर्वाधार बनेपसी नेपाल मा खपत भई बांकी विद्धूत भारतिय बजार मा बेक्री गर्न थप सहज हुनेशा नेपाल रचिनवीज बिद्धूत प्रशारन गर्न रातो माटे रसुआ घडी केरूं चार से केभी प्रशारन लाइन निर्माण को लागी नेपाल तर्फकु लाइन को संभाव्यता अधियन पूरा भई को सा यो आयोजना कार्यानोयन गर्न लगानिको ठाचामा छलफल भई रहे को सा निर्माणा धीन आयोजना हरू यथा सिग्र सकने मात्र होईन दिर्गकालीन आयोजना अंतरगत विद्धूत खपत बढ़न सकने संभावित ठाउवर को पहीचान गरी प्रशारन तथा वितरन तरफ का ठूला छमता का लाइन तथा सौबस्ट्रेशन निर्माड अगाडी बढ़ाईये को सा विध्धूत माग गरेका उध्यो घरुलाई प्रशारण तथा वितरण लाइन को सुध्रीडी करण गर्न तथा छमता विस्तार गर्न ततकाल विध्धूत दिने ग्रिहकार्यमा प्राधी करण अगी बढ़ी सके गोशा मुख्य रुपमा अउध्यकिक करिडोर चेत्रको विध्धूत प्रशारण तथा वितरण प्रणाली को संजाल सुधार का लागी ब्रिहत शुध्रीडी करण को काम अगाडी बढ़ाई एकोशा साथई संगीय राजधानी काटफांड उपत्वेकामा पुराना पुर्वाधार का कारण विध्धूत आपूर्तिमा शमस्या हुने गरेको विशैमा विध्धूत प्राधिकरण पूर्णत सचेत्र शंबिदन सील छा साथई देश का अन्य प्रमुक सहर हरुमा सुधूरीड प्रशारं तथा विध्धूत प्रणाली निर्माड को प्रक्रिया अगाडी बढ़ेकोशा काट्मांडो उपत्यकामा अवेवस्थी ध्वायका वितरन तारको वेवस्थापन को कारिय भई रहेकोशा पहिलो चरण मा महाराज गंज्र रत्नपार्क वितरन केंद्र अंतरगत का चत्रमा भूमिगत गरी वेवस्थापन गर्न सुरू गरिये गोथियो यो आयुजनालाई बिस्तार गरी काट्मांडो ललितपूर भक्तपूर भरतपूर रपोखरामा पनी वितरन लाइन भूमिगत बनावने काम भई रहेकोशा निर्मार का लागी सम्बंधित निकाय हरु बाट अनुमती समय में पाउन नसक्दा अपेक्षा क्रित सफलता हासिल हुना सकी रहेको साइना तरपनी येसका लागी प्राधिकरण को पहलमा कुनाई कमी हुने साइना गराएसी ग्रहाक को घरमा रहेका सिंगल फेज मीटर लाई हटाई स्मात मीटर जडान गरन काथमांडो उपत्यका बाट सुरू गरियेको पाईलट प्रोजेक्ट को रूपमा रत्नपार्क्र महराज गंज वितरन केंद्र बाट करीब एक लाख ग्रहाक को घरमा इस्मात मीटर जडान गरियेको सा देश्वरी स्मात मीटर संचालन का लागी आवस्यक रेडियो फ्रेक्वेंसी को अनुमति का लागी सम्मंधीत निकाय हरुपाट प्रक्रिया अगाडी बढ़ाई येको सा विद्धूत उपभग्ताको गुनासो सम्बोधन गर्न परिक्षण का रूपमा काठ्मांड उपत्यकामा 24 से घंठा कॉल सेंटर संचालन माल्याई येको सा थप ठुला आयोजना निर्मार तरपपनी प्राधिकरणले शमानांत रूपमा ध्यान दियेको सा एक हजार एकसथी मेगावार्ट को माथिल्लो अरूण जलविद्धूत आयोजना निर्मार का लागी परामर्श दाता र दुई किलोमीटर सुरूंग मार्ग सहित करीब 24 किलोमीटर पहुँच सडक निर्मार घर्न निर्मार बेवसाई छनोट प्रक्रिया सुरू भायको सा आयोजना को लगानी जुठाउन विश्व बैंक कर्मचारी संचे कोस हाइज्डो इलेक्टिसिटी इन्वेस्टमेंट एंड डेवलोपमेंट कमपनी लगायत का निकाय हरुसंग शमानांत रूप मा छलपल अगाडी बड़ेको सा 490 मेगावाट को औरूर चार अर्ध जलासा युक्त जलविद्धूत आयोजना सम्युक्त रूपमा निर्माण गर्न नेपाल विद्धूत प्राधी करंडर भारत सरकार को स्वामित्व को सतलज जलविद्धूत निगम बीच समस्दारी पत्र मेमुरैंडम अफ अंडर्स् अंतीम चरण मा पुगे को सा आयोजना का लागी आवस्यक जग्गा अधि ग्रहन को प्रक्रिया अगाडी बढ़े को सा भने एशियाली विकास बैंक लगायत का अंतराश्ट्रिय वित्तिय संस्था को सम्मिश्रित वित्तिय लगानी मोडल मा छलपल भाई रुहाई को सा आयोजना मा करीब डेड़ अर्व अमेरिकी डॉलर लगानी का लागी अंतराश्ट्रिय वित्तिय संस्थाले प्रारंभिक सहमती जनाय का सन उनांसे मेगावाट को तामाकोसी पाँचं जलविद्धूत आयोजना को लगानी शुनिश्चीत गरी निर्माण का लागी परामर्श दातार निर्माण ब्यवसाई छनोट को प्रक्रिया सुरू गरिएको सा 42 मेगावाटको माथिलो मोदी ए, 18.02 मेगावाटको माथिलो मोदी, 210 मेगावाटको चैनपुर स्येति निर्माण सुरुगर्ने चरण मा प्रवेश गरेकाशन 144 मेगावाट को तनहु, 40 मेगावाट को रगुगंगा, 37 मेगावाट को माथिल्लो 303B जलविद्धूत आयोजना हरु निर्माना धीन्छन प्राधिकरण को सहायक कमपणी चिलीमे जलविद्धूत अंतरगत का 111 मेगावाट को रसुआगडी 102 मेगावाट को मध्यो भोटे कोसी 42.2 मेगावाट को सांजेन र 14.8 मेगावाट को माथिल्लो सांजेन आयोजना निर्मान अंतिम चरण मापुगे गाशन प्राधिकरण ले आर्थिक वर्ष दुहजार अंतर उना नसीमा सात वटा नीजी चेत्रका जलविद्धूत अयोजना को 145 मेगावाट र पांच वटा सोलार अयोजना को 38 मेगावाट गरी जम्मा 183 मेगावाट को विद्धूत खरीद विक्री सम्जवता पीपीए गरे को सांग प्राधिकरण ले 377 मेगावाट का नीजी चेत्रका अयोजना संग कूल 6366 मेगावाट को पीपीए गरे को सांग प्राधिकरणले जल विद्धूत उत्पादन मा मात्र नभई विद्धूत उत्पादन का अन्य नविकरणिय विधिलाई पनी महत्व का साथ प्रवर्दन गरी रहाएको सा। प्राधिकरणले विश्वस्निय र गुणस्तरिय विद्धूत वितरणलाई महत्व दियर प्रशारन तथा वितरणलाई र सब स्ट्रेशन को विस्तार र सुद्रीडी करणलाई पनी अभियान के रूपमा अगाडी बढ़ाएको सा। देश वित्रा विद्धूत खापत बढ़ाउन र पेट्रोलियम तथा ज्यास को आयात प्रतिस्थापन गरना विद्धूतिय सवारी शाधन को प्रवर्दन गरना प्राधिकरण निरंतर लागी रहाएको सा। प्राधिकरण ले सहरी शेत्र का लागी विद्धूतिय गाडी मात्र किन्ने निती लियेको सा। पेट्रोल र डिजल बाठ चलने गाडी लाई समेथ विद्धूतिय बनावने कारेक्रम अगाडी बढ़ाईयेको सा। हाल विश्वमा इंधन को नया स्रोत का रूपमा हरीत हाइड्रोजन ग्यास आयको सा। हरीत हाइड्रोजन का लागी आवोश्यक पानी र जलविद्धूत नेपाल मा प्रसस्त भयको हुदा भविश्यमा हरीत हाइड्रोजन निर्यात गरने प्रमुख देश को रूपमा स्थापित हुने प्रवल संभावना स। हाइड्रोजन बाठ एमोनिया र रासायनिक मल यूरिया पनी उत्पादन हुने हुदा देश भित्रई उत्पादन गरी आयात प्रतिस्थापन तथा निर्यात गरन सकी नेशा। प्राधिकरन ले हरीत हाइड्रोजन, एमोनिया र रासायनिक मल उत्पादन कु संभाव्यता अध्यन गर्न, ग्लोबल ग्रीन ग्रोथ इंस्टिचियूट कोरिया र काठफांडो विशोविध्यालाई संग सहकार्य गर्ने समस्दारी पत्रमा हस्ताक्षर गरेको छा समग्रमा सरकार को निर्देशन र उपभगता को हीत नेपाल विध्धूत प्राधिकरन का लागी सर्वो परिहो विध्धूत उत्पादन ब्रिद्धी तर चुहावट नियंत्रण, नाभा ब्रिद्धी तर खर्च नियंत्रण, समझवता विहीन लगन शिलता तर कठोर सुसा प्राधिकरन का मूल मंत्र इनई हुन। एही अटूट अठोटले नेपाल विध्धूत प्राधिकरन नेपाली जनताको विश्वासको धरोहर बनेको छा। सरकार र उपभक्ताको निरंतर हौशलाले प्राधिकरन का हरेक तहका कर्मचारी लाई थप लगनसील, अनुशासित र कर्तव्य निष्ट हुना उर्जा मिलेको छा। यो उर्जा खेरा जाने छाईना। भरू द्रेशलाई उर्जा पाटै सम्रिद्ध बनावने प्रतिज् अधन पली उपने साथ।